Hello students, welcome to this video. In this video we are going to deal with the topic factorization. What is factorization? तो factorization हम लोग पढ़ने जा रहे हैं स्टूडेंट्स। लास्ट वीडियो में हमने फैक्टर थ्योरम के बारे में पढ़ा था और उस पर क्वेश्चन भी सॉल्व करा था। ओके, तो एक चीज़ आपको क्लियर होना चाहिए that what is a factor. Factor क्या होता है ये आपको क्लियर होना चाहिए। जैसे कि मैं आपको बताऊं, ये आप डेफिनेशन से ऊपर देख सकते हैं, लिखा हुआ है स्क्रीन पे आपके, a polynomial gx is called factor of the polynomial px if gx divides px exactly. जैसे मान लो आपके पास एक polynomial px equal to something given है, ओके, कुछ भी गिवन है आपके पास, और एक polynomial एक है आपके पास term gx, gx equal to something, ठीक है। तो gx भी एक polynomial है, px भी एक polynomial है। अगर gx px को पूरी तरह डिवाइड कर दे, पूरी तरह डिवाइड कर दे, it means इसका रिमाइंडर जीरो आ जाए, ओके, इसका रिमाइंडर जीरो आ जाए तो हम कह सकते हैं that g x is a factor of p x. Okay, g x जो है पी एक्स को कम्प्लीटली डिवाइड करा, इसलिए जी एक्स क्या है, फैक्टर है। जैसे मान लो ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व का फैक्टर अगर आपसे कोई पूछे क्या क्या ट्वेल्व का फैक्टर है, तो आप कहेंगे कहेंगे क्या वन है, टू है, फिर क्या कहेंगे आप थ्री है, फोर है, उसके बाद कोई फैक्टर खुद ट्वेल्व है, और तो कोई नहीं है ट्वेल्व का फैक्टर, है ना। तो जो ग्रेटेस्ट फैक्टर है वो क्या है, खुद ट्वेल्व है, है ना। तो आप ये कह सकते हैं कि ट्वेल्व के केस में इतने ये one two three four twelve ये जितने भी नंबर्स आपको दिख रहे हैं ये सब क्या है, इसके फैक्टर्स हैं, इसको डिवाइड करते हैं कम्प्लीटली। यानी इसको जब आप जब इन सबसे आप डिवाइड करेंगे ट्वेल्व को तो remainder you will get zero. Okay, so ये फैक्टर के बारे में आपको ये क्लियर होगा। Factorization क्या होता है, अब ये इंपॉर्टेंट एक चीज़ है, Factorization क्या होता है। तो इसको समझने के लिए आप आपको मैं ब्लैक वाइट स्क्रीन पे ले चलता हूँ। आप देखो इस पर, जैसे मान लो एक पी एक्स इक्वल टू कुछ गिवन है आपको, कुछ भी गिवन है, ठीक ना, ये इतना सा इक्वेशन दिया हुआ है, मान लो कुछ भी है। इसको जब आप दो टर्म, दो या तीन टर्म में, जैसे मान लो आप लिख दो x plus p in into x plus q के फॉर्म में लिख दो, या माइनस हो यहाँ पे या प्लस हो, कुछ भी इसके फॉर्म में आप लिख दो अगर, ठीक है, मल्टीप्लाई हो, मल्टीप्लाई में आप बस लिख लो, ऐसा एक फैक्टर हो, दो हो, तीन हो, चार हो, ठीक है। तो इस चीज़ को हम बोलेंगे कि हमने इसको फैक्टराइज करके लिख दिया इस इक्वेशन को। जो भी p x equal to given होगा उसको आप जब इस मल्टीपल ऐसे जो फॉर्म में लिख सकते हैं आप, जैसे मल्टीप्लाई के टर्म में लिख सकते हैं, ऐसा दो या तीन टर्म, चार टर्म, जितना टर्म आ जाए, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि आपने ये जो पी एक्स इक्वल टू जो भी गिवन है उसको आपने फैक्टराइज कर लिया है, ओके। तो ये Factorization का मैथमेटिकल मीनिंग है, आपको ये समझ आ गया होगा मैं क्या बोल रहा हूँ। अभी हम लोग क्वेश्चन बनाएंगे तो और भी ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएगा, ओके। अब Factorization में कुछ फार्मूलाज हैं जो यूज़ होते हैं लगातार। ये फार्मूला मैं आपको यहाँ मार्क कर रहा हूँ, आप देखो ये फार्मूला, ओके। ये फार्मूला आपको याद रहना चाहिए और ये फार्मूला हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं सारे फार्मूलाज, ओके।
देखो आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे है, एक्स प्लस वाई का whole square, x minus y का होल स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ये सारे फार्मूला आपको याद होने चाहिए, ठीक है। ये याद होंगे तो ये आपको फैक्टराइज करने में मदद करेंगे। चलो फैक्टराइजेशन वैसे तो चार तरह से हम लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो फैक्टराइजेशन का प्रोसेस है उसको हम लोग पढ़ने जा रहे हैं मेथड्स ऑफ फैक्टराइजेशन में। फैक्टराइजेशन करने के मेथड्स कई सारे हैं, चार पांच मेथड हैं। तो उसमें हम लोग पहला जो मेथड पढ़ने जा रहे हैं that is factorization by taking out the common factor. Common factor को किसी polynomial, कोई भी polynomial आपको गिवन है, कोई भी क्वेश्चन आपको गिवन है, उससे आप कॉमन फैक्टर फाइंड करेंगे एंड then आप उसको सॉल्व करेंगे तो आपको वो, एज अ फैक्टर, वो फैक्टराइज हो जाएगा पूरी तरह। देखो मैं आपको एग्जाम्पल से बताता हूँ। आप एग्जाम्पल फर्स्ट का पहला एक नंबर देखो आप, five x square minus twenty x y, ठीक है, five x square minus twenty x y, इसको फैक्टराइज करना है। तो देखो five x square minus twenty x y, इस इक्वेशन में आप क्या क्या कॉमन ले सकते हो। देखो इसमें आप फाइव कॉमन ले सकते हो, फाइव और ट्वेंटी में क्या कॉमन ले सकते हैं, फाइव कॉमन ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर एक्स वाई है। आप देखो एक्स स्क्वायर यहाँ पर है, यहाँ एक्स है, तो इसमें एक्स आप कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप सेवेंथ एट से पढ़ते आ रहे हो तो आपको ये पता हो कैसे फैक्टराइज करना है। एक्स को कॉमन ले लिया हमने, ओके। फिर और कुछ कॉमन नहीं ले सकते, वाई सिर्फ एक ही तरफ है, लेफ्ट साइड में, राइट साइड में तो वाई है ही नहीं, तो उसको कॉमन नहीं ले सकते। तो आप इसको क्या ले सकते हैं बताओ, एक्स माइनस और ये फोर वाई लिख सकते हैं, बताओ, एक्स माइनस फोर वाई। तो ये आप कह सकते हैं कि इसको हमने फैक्टराइज कर लिया। तो देखो एक इक्वेशन गिवन है, मान लो ये पी एक्स गिवन है और पी एक्स को हमने ये मल्टीप्लाई के फॉर्म में लिख लिया, तो आप कह सकते हैं कि ये फैक्टर है क्या इस five x square minus twenty x y का, ठीक है। इसका मतलब आप फाइव एक्स से अगर इस पूरे इक्वेशन को डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा, और एक्स माइनस फोर वाई से भी डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा। यही फैक्टर्स का बेसिकली मीनिंग है। I hope आपको ये मीनिंग समझ आ गया होगा। दूसरा क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, ये देखो आप thirty six a cube minus sixty a square b c, इसको मैं आपको स्क्रीन पे, वाइट स्क्रीन पे बताता हूँ तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। Thirty six a cube b, मैं यहाँ लिख देता हूँ thirty six a cube b, उसके बाद एक सेकेंड रुक जाओ, thirty six a cube b minus sixty a square a square b c, thirty six a cube b minus sixty a square b c, ये क्वेश्चन है आपके पास, ओके।
तो इस क्वेश्चन को आपको क्या करना है बताओ, फैक्टराइज करना है। इसको फैक्टराइज करना है तो इसको फैक्टराइज करने के कई सारे तरीके हैं। आप बस इसको नॉर्मली देखो, इसमें कॉमन बहुत सारी चीज़ें आएंगी, ठीक है। आप फैक्टराइज करोगे तो इसको कॉमन बहुत सारी चीज़ें आएंगी। कॉमन में आप लिखो, मैं इसको रेड से लिखता हूँ, ओके, तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। थर्टी सिक्स और सिक्सटी में क्या आ, किसको आप फैक्टर के तौर पे कॉमन ले सकते हो। जैसे देखो थर्टी सिक्स और सिक्सटी कौन कौन से टेबल में आता है, पहले इसको याद करो आप। तो पहले आप बोल सकते हैं कि ये टू टू में आता है, ठीक है, थ्री के टेबल में आता है, फोर के टेबल में आता है क्या बताओ, तो फोर के टेबल में आप कह सकते हो कि फोर के टेबल में भी ये आता है। फाइव नहीं, फाइव के टेबल में नहीं आता है। उसके बाद सिक्स या सिक्स के टेबल में आता है, then आगे ट्वेल्व में आता है, ठीक है, एंड ट्वेल्व में आता है उसके बाद। तो ये इतने सारे फैक्टर्स हैं, ये थर्टी सिक्स और सिक्सटी के, ओके, इतने सारे फैक्टर्स हैं। तो अब देखो इन सब में से आप क्या कॉमन लो बताओ, ये तो आपको सोचना पड़ जाएगा ना, इन सब में क्या कॉमन लेना है। तो आपको एक चीज़ मैं बताता हूँ, इन सब में जब भी कॉमन लेना हो तो जो सबसे ग्रेटेस्ट फैक्टर हो उसको कॉमन लेना है, ठीक है। जो सबसे ग्रेटेस्ट है, तो सबसे ग्रेटेस्ट कौन सा है इस केस में, ट्वेल्व, ट्वेल्व है सबसे ग्रेटेस्ट। तो आपको यहाँ पे इन दोनों टर्म से, इस वाले टर्म से और इस वाले टर्म से ट्वेल्व को कॉमन लेना है, ओके। तो आप ट्वेल्व को कॉमन ले लो, मैं इसको मिटा देता हूँ एक सेकेंड, ठीक है। तो ट्वेल्व को हमने यहाँ कॉमन ले लिया, ट्वेल्व यहाँ पे कॉमन ले लिया। उसके बाद ट्वेल्व के बाद यहाँ पर है ए क्यूब बी और यहाँ पर है ए स्क्वायर बी सी। देखो ए क्यूब है यहाँ पे, यहाँ पे ए स्क्वायर है, तो देखो ए तो ए वाला टर्म इसमें भी है और ए वाला टर्म इसमें भी है, और यहाँ पर ए क्यूब है, यहाँ पे ए स्क्वायर है। तो इन दोनों में कौन सा टर्म कॉमन लेना है, तो इन दोनों में कॉमन टर्म लेना है आपको ए, ए स्क्वायर। अब ऐसा क्यों, देखो आप इस एक तरफ दिया हुआ है आपको ए क्यूब, एक तरफ दिया हुआ है आपको ए स्क्वायर, तो इन दोनों में टर्म आपको कॉमन लेने वक्त ध्यान रखना है ये चीज़ कि आप ए कॉमन ना ले लो, ठीक है। ए आप कॉमन नहीं ले सकते, आपको क्या कॉमन लेना होगा, इन दोनों में जिसका पावर सबसे कम होगा उसको कॉमन लेंगे। इन दोनों में जिसका पावर सबसे कम होगा, तो ए स्क्वायर का पावर कम है तो उसको हम लोग कॉमन ले लेंगे, ओके। तो मैं ए स्क्वायर यहाँ पे लिख देता हूँ स्क्रीन पे, इसको मिटाने के बाद, ठीक है। तो ए स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया, ट्वेल्व ए स्क्वायर अभी तक हमने कॉमन ले रख, ले रखा है। और अब देखो इस यहाँ पर बी है, यहाँ पर भी बी है, तो बी और बी दोनों का पावर क्या है, सेम है, तो कोई भी कॉमन ले लो, बी ले लिया हमने कॉमन। और यहाँ पर एक जगह सी है, यहाँ पर तो सी है ही नहीं, तो ये कॉमन नहीं ले सकते हम, ओके। अब देखो, अब इसको आप सिंप्लीफाई करो तो twelve A square B into कितना मल्टीप्लाई करोगे आप ट्वेल्व ए स्क्वायर बी में कि आपको ये इक्वेशन आ जाए। तो आप इसमें कितना मल्टीप्लाई करोगे, देखो ट्वेल्व इंटू थ्री तो आएगा थर्टी सिक्स, ए स्क्वायर है यहाँ पर, यहाँ पर ए क्यूब लाना है हमने तो ए से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बी है तो बी वन से मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत है तो यहाँ वन लिखो तो, या ना भी लिखो तो कोई बात नहीं, ओके।
माइनस ये वाले टर्म को देखो आप, sixty A square B C वाले टर्म को देखो, sixty A square B C, तो सिक्सटी के जगह पे आप क्या लिख सकते हैं, ट्वेल्व के टेबल में सिक्सटी कितने टाइम्स में आएगा बताओ, फाइव टाइम्स में, फाइव ए स्क्वायर आपने कॉमन ले रखा है तो इंटू वन, और बी आपने कॉमन ले रखा है तो इंटू वन, ठीक है, तो वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, एंड सी बच गया आपके पास। तो ये आपने देखो इस polynomial को, ये polynomial मैं मार्क कर रहा हूँ यहाँ पे, इस polynomial को आपने ये देखो ये मल्टीप्लाई के टर्म में लिख दिया आपने, ठीक ना, ये दो अलग अलग term multiplied by two other terms आपने लिख दिया, तो आप कह सकते हैं कि ये polynomial को आपने फैक्टोराइज कर दिया है। इसका मतलब बताओ, अगर आप इस polynomial को, ये जो polynomial है thirty six A cube minus B minus sixty A square B C, इस polynomial को जब आप इस पूरे इक्वेशन से डिवाइड करेंगे, जब आप इस पूरे इक्वेशन से ट्वेल्व ए स्क्वायर सॉरी ये अलग अलग करके ट्वेल्व ए स्क्वायर बी से जब डिवाइड करोगे तो भी उसका एक्सप्रेशन क्या आएगा बताओ, जीरो आएगा, और minus three A three A five C से भी डिवाइड करोगे तो भी इस पूरे का जो रिमाइंडर आएगा वो क्या आएगा, जीरो आएगा। ओके, तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि ये मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा था आपको। ओके, चलो ये हमने समझ लिया। आ, मैं ये दो क्वेश्चन जो एग्जाम्पल में दिए हुए हैं, number three and number four, ये मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, आप इसको बना लेना। ओके, और ये सारे आसान क्वेश्चन हैं, आप जल्दी से इसको बना लेना, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Factorization बाय ग्रुपिंग। ग्रुपिंग के थ्रू Factorization कैसे करेंगे, तो अब देखो ऐसा कई बार होता है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, sometimes in a given in a given expression it is not possible to take out a common factor directly. However, the terms of the given expression are grouped in such a manner that we may have a common factor. This can now be factorized as discussed above. देखो ऐसा कई बार होता है कि किसी गिवन एक्सप्रेशन में ये पॉसिबल नहीं होता कि आप कॉमन फैक्टर डायरेक्टली उसका कॉमन फैक्टर निकाल लो, ठीक है, आपको वो दिख नहीं पाता सही से। तो उस केस में आपको क्या करना है, जो भी एक्सप्रेशन में जो भी गिवन टर्म्स है, ठीक है, वो ऐसे मतलब मैनर में दिए रहते हैं कि हमको कॉमन फैक्टर उसको देख करके फाइंड करने का तो नहीं मिलता है, बट उसको आप जब सिंप्लीफाई करोगे तो आप उससे इजीली फाइंड कर सकते हो उसका कॉमन फैक्टर क्या है। जैसे ये मैं क्या बोल रहा हूँ आपको समझ आएगा अभी। जैसे पहला एग्जाम्पल आप देखो, A B plus B C plus A X plus C X. अब A B plus B C plus A X plus C X, इसमें आप कैसे फैक्टराइज करोगे इसको, तो देखो इसको फैक्टराइज कैसे करा गया है, आप सॉल्यूशन में देखो, यहाँ पे सॉल्यूशन वाले पार्ट में देखो A B plus B C को एक टर्म में रख लिया हमने, A C plus A X plus C X को एक टर्म में रख लिया, ठीक है। अब A B plus B C से हम बी कॉमन ले सकते हैं, then हमारे पास बच गया ए प्लस सी।
और a x plus c x से हम एक्स कॉमन ले सकते हैं, हमारे पास बच गया ए प्लस सी ओके तो अब आप लिख सकते हैं a plus c into b plus x तो ये सारी चीज़ें आप देखो, ये आप इजीली फैक्टराइज कर सकते हैं यहाँ से। तो ये सारी चीज़ें बस आपको मतलब रिवाइज करा रही हैं क्लास सेवन और एट में जो आपने Factorization के बारे में पढ़ा है और पहले भी पढ़ते आ रहे हो, ठीक है? तो उसको बस रिवाइज कराने का ये तरीका है, आप बस इसको रिवाइज कर लो। और ये बहुत बेसिक वीडियो है Factorization से रिलेटेड, ठीक है? अभी हमने Factorization शुरू नहीं करा है, सिर्फ हम पिछले वाली चीज़ें जो हमने छोटे क्लासेस में पढ़ी हैं उसको बस रिवाइज कर रहे हैं। सो, ये सारी देखो मैंने एक एग्जांपल आपको बताया, और भी एग्जांपल आपके स्क्रीन पर हैं, आप बस इसको देखो समझो, ठीक है? सो, इसको देखो समझो और आप Factorization और भी क्लियर कर पाओगे। सो, इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम इसके एक्सरसाइज को बनाएंगे, ठीक है? सो, आपको ये और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। So till then students, thank you.